हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sociology classes by Rajput Sunny पर। तो थोड़ा हेल्थ इशू के कारण वीडियोस नहीं आ पा रही है, मौसम चेंज हो रहा है तो हेल्थ इशू है। तो आज देखते हैं वीडियो, आवाज़ थोड़ा डाउन है, एडजस्ट कीजिए। तो आज हम प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के अंतर्गत हर्बर्ट ब्लूमर के बारे में देखेंगे। तो प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के संदर्भ में ब्लूमर व्यक्ति वस्तु व्यक्ति वस्तुनिष्ठ अनुभवों के अध्ययनों को समाज के संदर्भ में सही समझ विकसित करने के अध्ययन करने की कुंजी मानते हैं। तो प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद को ब्लूमर कहते हैं कि वह व्यक्ति के वस्तुनिष्ठ अनुभवों के अध्ययन करने का काम करता है। ऐसा इसलिए है कि जब व्यक्ति सामाजिक स्तर पर एक या एक से अधिक अन्य व्यक्ति अथवा व्यक्तियों से अंतःक्रिया करता है, तब वह उसके साथ या उनकी क्रियाओं या गतिविधियों के अनुरूप अपने व्यवहार को समायोजित करने का प्रयास करता है। अर्थात जब व्यक्ति किसी स्तर पर दूसरे व्यक्ति के साथ क्रिया करता है या अंतःक्रिया करता है तो उस व्यक्ति से उसी हिसाब से क्रिया करेगा। जैसे अब कोई व्यक्ति बॉस के सामने गया अंतःक्रिया करने, तो बॉस के नियमों कानूनों के अंतर्गत मतलब ऐसा आचरण दिखाएगा जिससे कि वह प्रभावित हो या उनको बुरा न लगे, उनके हिसाब से अपने व्यवहार को परिवर्तित करने की कोशिश करता है या समायोजित करता है। ब्लूमर इस सिद्धांत के विकास में के क्रम में यह स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि बाह्य शक्तियों या अनियंत्रित मनोवैज्ञानिक कारकों से प्रभावित रहने के अलावा भी मानवीय व्यवहार के कई अन्य महत्वपूर्ण पहलू हैं। तो ब्लूमर कहते हैं केवल बाह्य शक्ति या अनियंत्रित मनोवैज्ञानिक कारक ही नहीं है, इसके अलावा भी कई मानवीय व्यवहार इसमें अपना योगदान देते हैं। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के स्थापना के क्रम में ब्लूमर के तीन केंद्रीय नियम हैं। पहला है, व्यक्ति चीज़ों के प्रति व्यक्तियों द्वारा उनके संदर्भ में निर्मित अर्थों या तात्पर्यों के आधार पर क्रिया करता है। तो यहाँ पर देखना है कि व्यक्ति किसी चीज़ या वस्तु के प्रति व्यक्तियों द्वारा उनके संदर्भ में निर्मित अर्थ या तात्पर्यों के आधार पर ही क्रिया करेगा, अर्थात जैसा अर्थ बनेगा उसी अनुसार अपनी व्यवहार को वो प्रदर्शित करेगा। आगे कहते हैं अर्थ या अर्थबोध व्यक्तियों के मध्य पारस्परिक अंतःक्रिया के माध्यम से निर्मित होता है। और तीसरा उन्होंने बताया कि अर्थ या अर्थबोध चीज़ों की व्याख्या तथा उनके स्पष्टीकरण की एक प्रक्रिया के द्वारा परिमार्जित एवं परिवर्तित होती है। आगे ब्लू ब्लूमर के तीन आधार वाक्य हैं जिनकी चर्चा उन्होंने की है। पहला, लोग चीज़ों के प्रति तथा उनके संदर्भ में जो अर्थ या तात्पर्य विकसित करते हैं उन्हीं के अनुसार उनके प्रति व्यवहार करते हैं। तो जैसा संदर्भ होगा उसी के अनुसार व्यक्ति अपना व्यवहार बनाएगा। चीज़ों के प्रति उनके संदर्भ में अर्थ व्यक्ति विशेष के माध्यम से समाज के अन्य व्यक्तियों के साथ की गई सामाजिक अंतःक्रिया या उनके द्वारा निर्मित होते हैं।
तो व्यक्ति किसी व्यक्ति या चीज वस्तु के अंतर्गत या व्यक्ति विशेष के अंतर्गत जब भी क्रियाएं करता है तो सामने वाले व्यक्ति के अनुसार ही व्यवहार करेगा कि सामने वाला व्यक्ति कैसा है, किस पद पे है, किस परिस्थिति है, किस सामाजिक स्थिति, उस अनुसार से अंतःक्रिया करेगा। कि सामने वाला जैसा व्यवहार अपेक्षित करता है उसी के अनुसार वह व्यवहार करना चाहता है, व्यक्ति ऐसा बनता है। यह अर्थ या तात्पर्य व्यक्ति विशेष द्वारा कतिपय चीज़ों के साथ अपनी अंतःक्रियाओं या व्यवहारिक संबंधों के विश्लेषण द्वारा आवश्यकता अनुसार परिमार्जित या परिष्कृत किया जाता है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति समाज के अनुसार ही व्यवहार करता है, उसके मानदंडों और मूल्यों का प्रभाव होता है। उसी अनुसार व्यक्ति जब किसी व्यक्ति विशेष से अंतःक्रिया करता है तो उसके व्यवहारिक संबंध कैसे हैं उसके अनुसार व्यवहार करता है और आवश्यकता पड़ने पर व्यवहारिक संबंधों में निम्न परिवर्तन भी किया जा, जा सकता है। परिमार्जित या परिष्कृत, बहुत आवश्यकता अनुसार बहुत थोड़ा बहुत परिवर्तन लाया जा सकता है। ब्लूमर का प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद निम्नांकित मूल प्रस्तावनाओं पर आधारित है। पहला, मानव समाज की प्रकृति। ब्लूमर के अनुसार मानवीय गतिविधियां ही समाज के संदर्भ में निर्मित होने वाली किसी भी सिद्धांत का आरंभ बिंदु होनी चाहिए। तो ब्लूमर का मानना है कि अगर कोई भी मानवीय गति या विधियां या सिद्धांत बनाए जाते हैं तो उसका प्रारंभ बिंदु समाज होना चाहिए, क्योंकि मनुष्य सदैव ही चाहे व्यक्तिगत या सामूहिक रूप या अन्य व्यक्तियों या समूहों के प्रतिनिधियों के रूप में कतिपय गतिविधियां या क्रियाएं करता है, वह समाज में ही करता है। तो ब्लूमर कहते हैं कि मुख्य केंद्र बिंदु समाज होना चाहिए और व्यक्ति कोई भी क्रिया या प्रतिनिधि करता है वह समाज के संदर्भ में ही करता है। <coughs> आगे सामाजिक अंतःक्रिया की प्रकृति। सामाजिक अंतःक्रियाओं को वस्तुतः दो प्रकार की अंतःक्रियाओं, सांकेतिक और असांकेतिक अंतःक्रियाओं के रूप में वर्गीकृत किया है। असांकेतिक अंतःक्रिया तब होती है जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति से क्रिया के संदर्भ में बिना किसी आकलन के सीधे तौर पर प्रत्युत्तर देता है। इसमें किसी भी वैचारिक क्रिया की कोई भूमिका नहीं होती है। तो यहाँ ब्लूमर कहते हैं सामाजिक क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं, एक सांकेतिक एक असांकेतिक। असांकेतिक क्रियाएं होती हैं जिसमें कि सोच विचार नहीं करना पड़ता है और तुरंत ही उसका उत्तर दिया जा सके, ऐसी क्रियाओं को उन्होंने असांकेतिक क्रिया के अंतर्गत रखा है। जबकि इसके विपरीत ही उन्होंने कहा कि सांकेतिक क्रिया व्यक्ति द्वारा अन्य व्यक्तियों की क्रियाओं के संदर्भ में सोच विचार कर उसकी क्रिया की भली भांति व्याख्या करके की जाती है तथा उनमें व्यक्ति उक्त व्यक्ति को भाव भंगिमाओं विशेष अर्थबोध की संभावित होती है। तो मानव समाज इन्हीं अंतःक्रियाओं पर आधारित होता है। तो सांकेतिक क्रियाओं के अंतर्गत उन्होंने कहा है कि इसमें व्यक्ति सोच विचार कर क्रिया करता है। जैसे कोई व्यक्ति अपने बॉस के प्रति व्यवहार या क्रिया करना चाहता है तो वह अच्छे से बा, बात विचार अपनी बॉडी लैंग्वेज को रख कर ही बात व्यवहार करेगा। अगला, चीज़ों की प्रकृति। मानव जगत वस्तुपरक है जिसमें भौतिक एवं सामाजिक निहितार्थ होते हैं। ये व्यक्तियों के अर्थबोधों के अनुसार परिवर्तित होते रहते हैं।
तो उन्होंने कहा कि मानव जगत में अनेक भौतिक वस्तुएं या सामाजिक निहितार्थ होते हैं। ये व्यक्तियों के अर्थ या बोधों के अनुसार परिवर्तित होते रहते हैं। अलग अलग कल्चर में अलग अलग अर्थ से किसी वस्तु को जाना जाता है और अलग अलग अर्थ लगाया जा सकता है, ऐसा ब्लूमर का कहना है। <coughs> सॉरी। चीज़ों के प्रति अर्थबोध लोगों की क्रियाओं एवं जीवन में हुए परिवर्तनों के साथ परिवर्तित होती रहती। उन्होंने कहा कि चीज़ों के प्रति अर्थबोध लोगों की क्रियाओं एवं जीवन में हुए परिवर्तनों के आधार पर परिवर्तित होती रहती है। जैसे कि पीछे के समाजों में बाल विवाह, सती प्रथा आदि जैसी क्रियाएं को <clears throat> सामान्य माना जाता था, लेकिन समाज परिवर्तित होने के साथ साथ उसके अर्थ और बोध दोनों भी में अंतर पाया गया। आज बाल विवाह को दंड या अपराध माना जाता है, वहीं सती प्रथा जैसी क्रियाओं को बंद कर दिया गया है। तो यही ब्लूमर कहते हैं कि वह समय और स्थान के साथ परिवर्तित होती हैं रहती हैं। आगे, मनुष्य एक क्रियाशील प्राणी है। स्व के निर्माण के साथ व्यक्ति स्वयं से संबंध स्थापित करना तथा अंतःक्रिया करना प्रारंभ करने लगता है। इससे स्पष्ट करते हुए ब्लूमर कहते हैं कि मनुष्य एक दूसरे के क्रियाओं के संदर्भ में सिर्फ सामान्य तौर पर प्रतिक्रिया करने के स्थान पर उसकी व्याख्या करता है और उसको पुनर्परिभाषित करता है और उसके अनुसार ही क्रिया करता है। अगर किसी मनुष्य से कोई क्रिया अर्थात व्यवहार किया जाता है तो सामान्य तौर पर वह व्यक्ति पहले उस क्रिया को समझता है, फिर उसकी व्याख्या करता है कि उसके प्रति हमें क्या उत्तर देना है, उसके बाद वह उसका प्रत्युत्तर देता है। अगला, मानवीय क्रिया की प्रकृति। इस संदर्भ में ब्लूमर की मान्यता है कि तब तक किसी व्यक्ति की क्रियाओं को नहीं समझा जा सकता जब तक कि उनकी पारिभाषिक प्रक्रिया की तह तक नहीं जाया जा सकता। उन्होंने कहा कि किसी व्यक्ति की क्रियाओं को तब तक नहीं समझा जाएगा जब तक कि हम उसके अर्थों को न समझ लें। सर्वप्रथम व्यक्ति अपनी क्रियाओं को दूसरों के परिप्रेक्ष्य में करके देखता है और पारस्परिक सहमति एवं समरूपता के संकेत विकसित करता है। व्यक्ति अपनी क्रियाओं को करके जब एक दूसरे से देखेगा, अगर पारस्परिक सहयोग और सहमति अगर समानता नहीं होता है, अर्थात व्यक्ति सही प्रत्युत्तर नहीं करता है, तो वहाँ पर सहमति और समरूपता बनने की कम आशंका होती है। इसीलिए उन्होंने कहा कि दूसरों के परिप्रेक्ष्य में क्रियाएं करेगा और पारस्परिक सहमति एवं समरूपता के संकेत के रूप विकसित करेगा। तत्पश्चात उसकी क्रिया या कार्य विशेष के संदर्भ में सामूहिक क्रिया के निर्धारण होगा। तब उसके पश्चात ही उस क्रिया का विशेष या संदर्भ या अर्थ होगा जिससे वह सामूहिक निर्धारण होने लगता है। अगला उन्होंने बताया क्रियाओं के अंतर संबंध। उन्होंने कहा कि व्यक्ति समाज के अन्य व्यक्तियों के साथ क्रिया आधारित अंतर संबंधित होता रहता है। मानवीय सामाजिक जीवन की आधारशिला है, अर्थात मानवीय सामाजिक जीवन का एक मुख्य आधारशिला यह है कि व्यक्ति समाज के अन्य व्यक्तियों के साथ जुड़ा रहता है, अर्थात अंतर संबंधित होता है, अंतर्क्रियाएं करता रहता है। इस रूप में व्यक्ति की क्रिया सामूहिक क्रिया एवं तदंतर सांकेतिक अंतःक्रियावाद के रूप में एक बृहद घटनाक्रम का भी निर्माण होता है। अर्थात व्यक्ति समाज में रहते हुए क्रियाएं करता रहता है, क्रियाएं करता करता एक बृहद सामाजिक स्तरीय घटनाक्रम का निर्माण करता है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और डेली क्विज के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।